निखिल आडवाणी की एक मूवी आ रही है जिसका नाम है Veda और जिसका टीजर जो है रिलीज हो चुका है और इसमें आपको देखने को मिलेंगे जॉन अब्राहम सरीवरी। और ये शरीवरी जो है वो जिस तरह से दिख रही है एक तरह का हरियाणवी टोन में बात करते हुए, और उनकी जो एक प्रॉब्लम है, उनका जो इशू है उसके साथ में हेल्प करते हुए दिखेंगे भाई यहाँ पे अपने जॉन अब्राहम। और इसके अलावा जो स्टार कास्ट दिखाई गई है वो भी भाई बहुत हटके लगा है। आशीष विद्यार्थी है, इसके अलावा अभिषेक भट्टाचार्य है और तो और तमन्ना भाटिया का भी शायद कैमियो रोल हो सकता है, जो कि शायद जॉन अब्राहम के साथ में कोई पास्ट होगा, कुछ अभी तक ऐसे ही लग रही है। टीजर एकदम सा धांसू है, बैकग्राउंड म्यूजिक एकदम गूजबम्प देता हुआ जा रहा है और 12 जुलाई को जो है ये मूवी थिएटर में आने वाली है। तो मैं वेट करूंगा अभी ट्रेलर के लिए और मेरे हिसाब से ये टीजर जो है काफ़ी हद तक अच्छा था और बहुत बहुत हद तक, मतलब काफ़ी नहीं, अच्छा ही था मेरे हिसाब से तो अच्छा था। इसके अलावा आया है एक और ट्रेलर जो कि है Kanguva, और भाई Kanguva को देखने के बाद से भाई एकदम सा लिटरली गूज बम आ ही गया। रीजन उसके पीछे में है bobby deol. भाई bobby deol का जो अवतार देखने को मिला ना, हाँ थोड़ा थोड़ा जो है वो बाहुबली में जो वो निमरा ऐसा करके जो बात करता है कुछ कुछ वैसा लग रहा है, लेकिन इतना तो समझ में आ रहा है। लास्ट टाइम जो हमने एनिमल में एक ऐसा अंदर का जानवर देखने को मिला था bobby deol का, शायद उससे भी बढ़कर, और ये लिटरली सिर्फ एक जानवर ही हो कि भाई एकदम चीर फाड़ करके रख रहा है। surya के ऑपोजिट में यहाँ पे शायद वो विलन का रोल करने वाले हैं और surya और खास करके जो टीजर का जो वाइब आया है ना भाई, वो टीजर एकदम सा जबरदस्त है। मतलब जो इंतज़ार था वो इंतज़ार वर्थ it लगा मुझे। अभी इसका एक अच्छा सा ट्रेलर आना चाहिए और ये पैन इंडिया पे हिंदी के साथ रिलीज़ होनी चाहिए। देखो surya की बहुत सारी मूवी जो है वो हिंदी में रिलीज़ नहीं हो पाती है, OTT पे जाकर के हिंदी पे मिल पाता है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि भाई थिएटर में इस मूवी को एकदम हिंदी में रिलीज़ की जाए। और मुझे पता है लोग भर भर के जाएंगे because of bobby deol, और surya के फैंस तो भाई है ही, जैसे कि मैं हूँ, तो मुझे ये टीजर एकदम धमाकेदार लगा। इसके अलावा एक और टीजर आ गया है जिसका नाम दिया गया है JNU, और ये JNU किसके तरफ इशारा करता है वो बताने की जरूरत नहीं है। वैसे भी ये टीजर खुल करके कह रहा है कि वो किसके बारे में बात करने जा रही है। JNU जो कि जवाहरलाल नेहरू नेशनल यूनिवर्सिटी है, उसको यहाँ पे जहांगीर नेशनल यूनिवर्सिटी बताया जा रहा है। रीजन सिर्फ इतना है कि यहाँ पे हर चीज़ के ऊपर में प्रोटेस्ट किया जाता है और टीजर के अंदर में भी यही बताया जा रहा है कि यहाँ के स्टूडेंट पढ़ाई के वजह से कम और यहाँ पे जो मुद्दे उठाए जाते हैं, जो यहाँ पे ऑपोजिशन बन करके खड़े हो जाते हैं सरकार के खिलाफ, हर चीज़ पे जो है अपना एक खिलाफत रखते हैं वहाँ पे, तो उस चीज़ के ऊपर में जो है बताया जा रहा है कि ये जहांगीर यूनिवर्सिटी है। तो भाई अभी देखते हैं क्या है इसके अंदर का। मुझे स्टार कास्ट काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा, मतलब उर्वशी रौतेला, आप समझ रहे हो, मतलब एक तरफ में जो टॉपिक है इतना इतना मतलब हाई लेवल पे लगा मुझे, पीक पे लग रहा है। वहीं पे दूसरी तरफ में जो स्टार कास्ट है, स्टार कास्ट का लेवल भी बहुत अच्छा खासा है। जैसे कि रवि किशन आपको देखने को मिलने वाले हैं, वहीं पे उर्वशी रौतेला आपको दिखेगी, रश्मि देसाई जो कि एक टाइम पे बिग बॉस पे आकर के हिट हुई थी, उसके बाद से फिर गायब से हो गई, कोई फिल्में वगैरह नहीं मिली। जैसे वो अपने इनिशियल डेज पे थी कि कोई भी मूवी मिलता था तो कर लेती थी और धीरे धीरे करके उन्होंने नाम कमाया। यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि उनका भी यहाँ पे ऐसे ही एंट्री करवा दिया गया है और यहाँ पे वो कुछ उसी तरह से काम करते हुए दिख रही है। बाय the way देखा जाए तो आजकल मुझे ऐसा लग रहा है कि कंट्रोवर्शियल मुद्दा के ऊपर में बात करना या फिर किसी खास समुदाय के ऊपर में अपना ऑपोजिट पक्ष रखना जो है एक ट्रेंड सा बना हुआ है, और अगर आप ऐसा करोगे तभी जा करके आपको जो है वो सारे रिकॉग्निशन मिलेंगे, आपको वैलिडेशन मिलेंगे। तो भाई उस हिसाब से तो मुझे लग रहा है कि इसके अंदर में भी वही चीज़ होगी, जैसे कि अभी फ़िलहाल में एक मूवी आ करके गई है बस्तर, जो सिर्फ इंसिडेंट उठा उठा करके रख रही थी, लेकिन फिर भी उसके बारे में अलग से बात करेंगे अलग वीडियो में। लेकिन यहाँ पे मुझे ऐसा ही लग रहा है कि भाई ये JNU पूरा अटैक मोड में है ये मूवी। वैसे देखना इंटरेस्टिंग होगा कि इसको प्रेजेंट कैसे किया जाता है, क्या सही फैक्ट्स के साथ में या फिर सही चीज़ों के साथ में बताया जाता है, कुछ सही नैरेटिव दे करके जाएगा या फिर कुछ और ही सेट करके जाने वाला है, देखते हैं। इसके अलावा एक और टीजर आकर के गया है माइथ्री मूवीज के ऊपर में, जहां पे आपको pawan kalyan सर का जो है एक नया टीजर आया है। मूवी का नाम है उस्ताद भगत सिंह। मुझे नहीं समझ में आया ये नाम क्यों है, और भगत ब्लेज करके वहां पे आ रहा है, मुझे नहीं पता इसका क्या रेफरेंस है। मैंने इनकी शायद अगर किसी मूवी से इसका कोई कनेक्शन है, कोई यूनिवर्स बना करके रखा है, क्योंकि इनका वर्दी के ऊपर में मैंने फिल्में बहुत सारी देखी है, जैसे पुलिस वाला गुंडा करके एक है, और यहाँ पे जो है आपको कुछ अलग तरह से ही चीज़ें दिखाई जा रही है। वैसे मास एलिमेंट बिल्कुल वैसे ही है जो कि साउथ में होता है, लेकिन प्रेजेंट करने का तरीका जो है टीजर में मुझे थोड़ा सा डिफरेंट लग रहा है, थोड़ा सा मतलब एडिटिंग स्टाइल अलग लग रहा है, बैकग्राउंड म्यूजिक के साथ में जिस तरह से एक कट एक रिदम रखा गया है उसके वजह से थोड़ा लग रहा है। बाय the way मैंने ये हिंदी में नहीं देखा है इसका टीजर, जो मुझे मिला मैंने वही देखा, और देखने के बाद एक अच्छा सा वाइब मिल तो रहा है। लेकिन जो pawan kalyan सर के बहुत बड़े फ़ैन है, जो भी फैंस लोग हैं वो लोग बहुत खुश हो जाएंगे, लेकिन मुझे इसके अंदर में कुछ अलग नहीं दिख रहा है, कोई ऐसा कुछ नहीं है डिफरेंट कि मुझे जाकर के देखना चाहिए या इंतज़ार करना चाहिए। सेम वाइब है जो कि साउथ की मसाला मूवीज़ में होती है। So that's it, these was my reaction for these teasers and trailers. What's your take? आपने देखा, आप अपना जो है रिएक्शन कमेंट सेक्शन पे जाकर के लिख सकते हो। वीडियो को लाइक जरूर करना, शेयर जरूर करना, और अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल का बटन दबाओ। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहो, मस्त रहो, जबरदस्त रहो।